बम बम भोले, बम बम भोले, बम बम भोले। कलातीत कल्याण कल्पांतकारी, सदा सज्जनानंद दाता पुरारी, चिदानंद संदो महापहारी, प्रसिदा प्रसिदा परवो मनमथारी। न यावद उमानाथ पादारविंदम भजंतिया लोके परेवान नारायणम, तावत् सुखम शांति संतापनाशम प्रसीदा प्रभु सर्वभूतादिवासम। बम बम भोले, बम बम भोले, बम बम भोले। मेरे भाई और मेरे बहनों, भगवान शिव जी का ये रुद्राष्टक का जो मंत्र मैंने आपके सामने रखा, आप विश्वास करिएगा, इस मंत्र के जब ये आपके घर में गूंज रहा होगा तो अनेकों प्रकार के आपके कष्ट दूर हो जाएंगे। उसके साथ साथ ये जो शंख की ध्वनि जब आपके घर में गूंजेगी तो भगवान सदाशिव की कृपा आपसे जुड़ जाएगी। अक्सर लोग कहते हैं कि हमारे काम नहीं बन रहे, कारण क्या है? मैं आप सबको बताना चाहता हूं कि जब परम पिता परमात्मा मेहरबान हो जाते हैं तब आपके कष्ट धीरे धीरे कट जाते हैं। और एक बात ध्यान से समझ लो, यह आपकी भक्ति पर निर्भर करता है। किसी व्यक्ति का पूरा जिंदगी लग जाती है, लेकिन तब भी उसको पूजा के अंदर आनंद नहीं आता, पूरा जीवन उसका ऐसा निकल जाता है कष्ट में। और कई बार ऐसा होता है कि थोड़ी सी पूजा से ही परमपिता परमात्मा प्रसन्न हो जाते हैं। तो ये जो रोज मैं आपको छोटे-छोटे दिव्य मंत्र देता हूं, जब आप इसको लगातार करेंगे तो विश्वास करिएगा परमपिता परमात्मा की कृपा आपको अवश्य मिलेगी। और शिवभक्त होने के नाते मैं बाबा शिव से रोज यही प्रार्थना करता हूं कि आपके कष्टों को दूर बाबा शिव ही करेंगे। तो मेरे साथ बोलो, बम बम भोले, बम बम भोले, बम बम भोले, बम बम भोले। Mesh राशि वालों, Mesh वालों मेरे बच्चों, दूर की यात्रा का योग है और सेहत में उतार चढ़ाव दिख सकता है। पुराना रुका हुआ धन वापस मिलेगा। बहुत बढ़िया। बाबा शिव क्या कहते हैं तुम्हारे लिए? ओम सूर्याय नमः, ओम सूर्याय नमः। इस मंत्र को तुमने 3 मिनट जपना है और बाबा शिव की कृपा तुमको मिल जाएगी। तो मेरे साथ बोलो, बम बम भोले, बम बम भोले। बात करता हूं मैं Vrishbh राशि वालों के। Vrishbh वालों, संतान को लेकर चिंता हो सकती है।
और किसी मित्र से विवाद हो सकता है और अचानक धन का लाभ होगा तो होगा। बाबा शिव भी तुम्हारे लिए कहते हैं, बाबा शिव कहते हैं चौदह चौदह करके तूने चार बार, चौदह चौके छप्पन, इतनी बार भगवान शिव के इस परम दिव्य मंत्र को आपने जपना है। बाबा शिव की कृपा तुम्हारे को मिल जाएगी और पूरे बटे पूरे नंबर आपके हो जाएंगे। तो मेरे साथ बोलो बम बम भोले, बम बम भोले। बात करता हूं Mithun राशि वालों के। Mithun वालों, परिवार में मतभेद हो सकता है, नौकरी में दबाव बढ़ सकता है और यहां पर क्या दिख रहा है, ठंडक की समस्या पर ध्यान दें। कई बार होता क्या है, ध्यान से समझ लीजिए कि गर्मी में भी सर्दी लग जाती है। अब कहीं से चलकर आप आए और एकदम तुमने ठंडा ठंडा पानी पी लिया तो नजला हो गया। ध्यान रखिएगा इस बात का। बाबा शिव भी तुम्हारे लिए कहते हैं, बाबा शिव कहते हैं अगर तूने 21 21 करके तीन बार, 21 तिया तिरसठ बार ओम सूर्याय नमः इस मंत्र को जप लेगा तो तेरे पूरे बटे पूरे नंबर कर दूंगा। तो मेरे साथ बोलो बम बम भोले, बम बम भोले, बम बम भोले। मैं आप सबको एक बात बार बार कहता हूं, बार बार कहता हूं, एक बात आप ये समझ लो कि कुछ लोग कहते हैं स्वामी जी हम इतने समय से भगवान शिव की आराधना कर रहे हैं लेकिन कुछ हमारे साथ मजेदार नहीं हुआ, बढ़िया नहीं हुआ। और कुछ लोगों को मैं देखता हूं, लोग कहते हैं स्वामी जी पता नहीं क्या बात है, भगवान हमारी क्यों नहीं सुन रहे। तो मैंने उनको रियली आपको सच बताता हूं, एक बार बोला, मैंने कहा आप सच बताओ अब आप कहां जाते हो? कह रहे जी हाँ मैं उस मंदिर में जाता हूं, मैं वहां जाता हूं, वहां जाता हूं। मैंने कहा जब तक आपने शिव जी की आराधना करी, सच बताना जब तक आपका समय कैसा था? तो उन्होंने कहा जी हमारा समय स्वामी जी जब तक हम शिव जी को भजा आनंददायक था रहा, लेकिन पता नहीं क्या हुआ कि भगवान की भक्ति हमारे से छूट गई। मैंने कहा देखो कहीं ना कहीं तुम्हारे से कुछ ना कुछ गलती हो गई होगी। और मैं एक बात सबको कहता हूं, संसार के पिता हैं, अगर आपको लगता है कि मेरे से कोई गलती हो गई तो भगवान के मंदिर में जाके अगर आपने नाक रगड़ दी, देखो भगवान के आगे तो मैं आपको बताना चाहता हूं बड़े से बड़े राजे महाराजा भी ऐसे ऐसे बैठकर उनसे मांगते हैं। यहां तक के त्रिलोकीनाथ में भगवान शिव के अलावा जितने भी देवता हैं, चाहे साक्षात भगवान ही क्यों ना हो, उन्होंने तक मांगा है भगवान सदाशिव से। जिस समय मैं आपको बताना चाहता हूं हलाहल निकला सबसे पहले समुद्र मंथन में, अगर बाबा शिव उसको ग्रहण नहीं करते, अपने कंठ में ग्रहण नहीं करते, तो ना तो ये सारे देवी देवता होते, ना आप होते ना मैं होता, कोई नहीं होता। ये भगवान सदाशिव की ही कृपा है कि भगवान सदाशिव ने उस हलाहल को अपने कंठ में धारण किया और महादेव जी नीलकंठ कहलाए। तो बाबा शिव का आपने सुमिरन करना, जो छोटे छोटे मंत्र बताता हूं इनको रोज आपने करना है और दृढ़ विश्वास के साथ करना है, आपके काम बनते चले जाएंगे। लेकिन मेरे साथ तो बोलो बम बम भोले, बम बम भोले। ये बात करता हूं Kark राशि वालों की। Kark वालों, किसी बड़े काम की शुरुआत होगी, सम्मान और उपहार की प्राप्ति होगी और कारोबार में व्यस्तता रहेगी। बाबा शिव भी तुम्हारे लिए उस मंत्र को कहते हैं, ओम सूर्याय नमः, ओम सूर्याय नमः। पचपन बार आपने इस मंत्र को जपना है। पचपन बार जब आप इस मंत्र को जपेंगे ना, तो विश्वास करो आपके मन को एक तो सुकून मिलेगा कि मैंने पचपन बार भगवान शिव का नाम लिया। देखो आप कह रहे होगे जी सूर्याय नमः, सूर्य हो गया, चंद्र हो गया, मंगल, बुध, सब जो है ये सब शिव जी के एक हजार आठ नामों में से हैं। तो जो नाम आपको देता हूं तो उनको आप करते चले जाओ, लेकिन मेरे साथ बोलो बम बम भोले, बम बम भोले। अब बात करता हूं मैं Singh राशि वालों के। Singh वालों, नौकरी में काम का बोझ बढ़ जाएगा, संतान के मामले में महत्वपूर्ण फैसला लेना पड़ेगा और आकस्मिक धन की प्राप्ति हो सकती है। बहुत बढ़िया। बाबा शिव भी तुम्हारे लिए क्या कहते हैं? बाबा शिव कहते हैं आज चार लड्डू बेसन के भगवान के मंदिर में चढ़ाकर आने हैं, मत्था टेकना है और चार मिनट ओम सूर्याय नमः इस मंत्र को आपने जपना है। तो मेरे साथ बोलो बम बम भोले, बम बम भोले। बात करता हूं कन्या राशि वालों की। कन्या वालों, आज काफी भाग दौड़ करनी पड़ सकती है। यहां पर पाचन तंत्र बिगड़ रहा है और धन का खर्च बढ़ा हुआ रहेगा। बाबा शिव भी तुम्हारे लिए उसी मंत्र को कहते हैं। बाबा शिव क्या कहते हैं, ध्यान से समझ लीजिएगा। बाबा शिव कहते हैं किसी भूखे को आज भोजन कराना है और उसके साथ साथ तकरीबन पांच मिनट ओम सूर्याय नमः इस मंत्र को आपने जपना है। तो मेरे साथ बोलो बम बम भोले, बम बम भोले, बम बम भोले। अब एक बात मैं आप सबको और बताना चाहता हूं। आपने सुना होगा जल ही जीवन है और कहते हैं अगर जल ना होता तो ये जग जाता जल। अगर इस जग में जल नहीं होता तो ये जग जाता जल, जल मतलब भस्म हो जाता। मैं आप सबको बताना चाहता हूं, भगवान सदाशिव पर जो व्यक्ति जो भी इंसान, चाहे वो मेरी बहन बेटी माता हो, चाहे मेरा भाई हो, चाहे मेरा बुजुर्ग हो, जो जल चढ़ाते हैं रोज, जो रोज जल चढ़ाएंगे, उनके जीवन में करोड़ों खुशियां रहेंगी, खुशियां रहेंगी, खुशियां रहेंगी। तो मैं यही चाहता हूं भगवान सदाशिव, जैसे आपने इस भक्त पर कृपा करी, ऐसी कृपा आप सब पर करें। लेकिन जो मंत्र आपको देता हूं उसको आप लगातार करते जाएं, करते जाएं, करते जाएं। अब मेरे साथ बोलो बम बम भोले, बम बम भोले। बात करता हूं Tula राशि वालों के। Tula वालों, विवाह तय होने का योग है, नए कारोबार की शुरुआत होगी और रुका हुआ काम बन जाएगा। बहुत बढ़िया। बाबा शिव भी तुम्हारे लिए कहते हैं ओम सूर्याय नमः। आठ मिनट इस मंत्र को जपना है, आठ मिनट ओम सूर्याय नमः, तो बाबा मेहरबान हो जाएंगे। तो मेरे साथ बोलो बम बम भोले, बम बम भोले। बात करता हूं Vrischik राशि वालों के। Vrischik वालों, किसी प्रियजन से मुलाकात होगी, सेहत अच्छी बनी रहेगी, बहुत बढ़िया बात है, और उसके साथ साथ वेतन में बढ़ोतरी हो जाएगी, यह तो और अच्छी बात है। बाबा शिव भी तुम्हारे को उसी मंत्र को कहते हैं। बाबा कहते हैं एक सौ आठ बार तूने ओम सूर्याय नमः, ओम सूर्याय नमः इस मंत्र को जपना है, तो जप लो एक सौ आठ बार। लेकिन पहले मेरे साथ बोलो बम बम भोले, बम बम भोले। अब बात करता हूं Dhanu राशि वालों की। Dhanu वालों, सेहत परेशान कर सकती है, ध्यान से, और चोट या दुर्घटना की आशंका है। अचानक धन की प्राप्ति होगी तो होगी तो होगी। बाबा शिव भी तुम्हारे लिए उसी बात को कहते हैं ओम सूर्याय नमः। मगर यहां पर एक छोटा सा कार्य करना है आपने, कनक ले लेना। कनक बोलते हैं गेहूं को और कनक सोने को भी बोलते हैं। तकरीबन दो सवा दो किलो गेहूं ले लेना और किसी मांगने वाले को अवश्य दे देना, बाबा मेहरबान हो जाएंगे। और तकरीबन कुछ देर ओम सूर्याय नमः इस मंत्र को जप लेना। तो मेरे साथ बोलो बम बम भोले, बम बम भोले। मैं आपको बार बार कहता हूं और आप विश्वास करिएगा, मुझे इस बात को कहने में बहुत खुशी होगी कि बाबा शिव से जीवन में एक बार प्रार्थना करी थी, बाबा जी एक बार आप अपने धाम पर बुला लो। धाम कौन सा? कैलाश पर्वत। अब आप बताइए बाबा ने बुलाया होगा नहीं बुलाया होगा? मैं आप सबको बताना चाहता हूं, परमपिता परमात्मा की कृपा से भगवान सदाशिव ने तेईस बार, बीस और तीन तेईस बार अब तक बुला चुके। ये उनकी कृपा है। और जब पहली बार बाबा जी ने बुलाया तो जब आप दारचीन से चलते हैं यमद्वार होते हुए, तो डेरा पुक पड़ता है पहले दिन। तो डेरा पुक पे बाबा जी हाथ के सामने हाथ जोड़ के मैंने प्रार्थना करी, बाबा जी हमने ये सुना था कि जब व्यक्ति की आयु पूरी हो जाती है और जो आपकी भक्ति करता है तब आप उसको अपने लोक में बुलाते हैं, शिवलोक बुलाते हैं। भोले बाबा आपने तो सहशरीर बुला लिया। विश्वास करिए, विश्वास करिए, वहां का माहौल एकदम ऐसा बदल गया, बिल्कुल सुगंध सी, कस्तूरी की सुगंध सी। मैंने दंडवत प्रणाम किया, यकीन करिएगा, और बस मुझे क्या मिला आगे मैं आपको नहीं बता सकता। तो मैं यही प्रार्थना करता हूं भोले भंडारी, आप सबको भी शिवलोक मतलब सह शरीर कैलाश पर्वत आप लोग जाएं। और मेरे साथ बोलो बम बम भोले, बम बम भोले। अब बात करता हूं मैं Makar राशि वालों की। Makar वालों, जीवन में सफलता का नया मौका मिलेगा, बहुत बढ़िया। शिक्षा प्रतियोगिता में अनुकूल परिणाम मिलेंगे, बहुत बढ़िया। और संतान प्राप्ति का योग बन रहा है, ये तो और अच्छी बात है। बाबा शिव भी तुम्हारे लिए कहते हैं, बाबा शिव कहते हैं ओम सूर्याय नमः। यहां पर तूने आठ आठ करके आठ बार इस मंत्र को जप ले, मालामाल कर दूंगा। तो मेरे साथ बोलो बम बम भोले, बम बम भोले। बात करता हूं Kumbh राशि वालों की। Kumbh वालों, किसी पुराने मित्र से मुलाकात होगी। कारोबार या नौकरी में व्यर्थ का विवाद हो सकता है, ध्यान रखिएगा। और समस्या जो आ रही है उसमें कोई महिला मददगार होगी, बहुत बढ़िया। अब करना क्या है, ओम सूर्याय नमः पांच मिनट इस मंत्र को जपना है, बाबा मेहरबान हो जाएंगे। तो मेरे साथ बोलो बम बम भोले, बम बम भोले। अब बात करता हूं Meen राशि वालों के। Meen वालों, परिवार में तनाव हो सकता है, यात्रा करना लाभदायक नहीं होगा। और यहां मैं क्या देख रहा हूं, आंखों की समस्या हो सकती है। अब कोई समस्या ना हो तो बाबा जी क्या कहते हैं, तकरीबन दो दो मिनट करके तीन बार ओम सूर्याय नमः मंत्र को जप ले, तेरे सारे के सारे दुख दरिद्र में काट दूंगा। तो मेरे साथ बोलो बम बम भोले, बम बम भोले। तो मैं आप सबको एक बात कहता हूं, भगवान शिव को दिन रात भजो, दिन रात भजो, दिन रात भजो। आप विश्वास करिएगा, जीवन में बहुत सुख आपको परमपिता परमात्मा की कृपा से मिलेगा। और शिवभक्त होने के नाते मैं यही चाहता हूं आपके जीवन में हमेशा खुशियां ही खुशियां रहें। तो मेरे साथ बोलो बम बम भोले, बम बम भोले, बम बम भोले, बम बम भोले।